कि दया धर्म का मूल है, पाप मूल अभिमान, तुलसी दया न छोड़िए जब लग घट में प्राण। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर मैं एक नई मोटिवेशनल कहानी लेकर के उपस्थित हुआ हूँ, आपका दोस्त जगदीश सैनी। तो दोस्तों, एक वृक्ष पे एक चकवा चकवी पक्षी रहा करते थे। एक दिन एक बहेलिया, एक शिकारी वहां से होकर गुजरा, उसकी नजर जब पेड़ पर पड़ी तो उसने अपना धनुष तान लिया पेड़ के ऊपर को। अब चकवा चकवी जो है बहुत ही निराश हो गई चकवी, और जब उसने उड़ने की कोशिश करी तो वहां पे आकाश में देखा तो बाज मंडरा रहा था। अब वो नर्वस चकवी हो गई, परेशान हो गई, बोले प्रियनाथ आज तो प्राण जाने ही हैं। नीचे बहेलिया तीर का धनुष का निशान ना लगाए हुए बिल्कुल जस्ट खड़ा है। यदि उड़ते हैं तो ये मार देगा, यदि नीचे आते हैं तो इसके हाथों से मारे जाएंगे, और यदि ऊपर उड़ते हैं तो ये बाज जो है हमको खा जाएगा। दोस्तों, जाको राखे साइयां मार सके ना कोई, ये कहावत जो है बिल्कुल सौ परसेंट सही है दोस्तों। जिस पे ईश्वर की कृपा होती है उसका कोई बाल बांका नहीं बिगाड़ सकता। तो होता क्या है, अब वो चकवा जो पक्षी जो था, जो जेंट्स था, वो कहता परेशान मत हो, ईश्वर से प्रार्थना कर, विनती कर। उन्होंने विनती शुरू कर दी परमात्मा से कि प्रभु अब तेरे सिवा हमारा कोई नहीं है, अब तू हमारी रक्षा कर, अब तू ही हमारा सहारा है, तू ही हमारा गुजारा है, हम पे कृपा कर, हम पे दया कर। तो परमात्मा, God is the sea of mercy, उसे दया आ जाती है। और होता क्या है, वहां एक सांप प्रकट होता है और वो सांप जैसे ही वो बहेलिया तीर छोड़ता है, वो सांप उसे डस लेता है और वो जो तीर जो बाज मंडरा रहा था वो उसके लग जाता है। तो कहते हैं कि दोनों का भंडा चूर हुआ, कोई इधर गिरा कोई उधर गिरा। दोस्तों, जाको राखे साइयां मार सके ना कोई। बस हमें करना क्या है दोस्तों, चाहे हम खुशहाल हों चाहे हम परेशानी में हों, हमें ईश्वर पे विश्वास बनाए रखना है, हमें ईश्वर पे आस्था बनाए रखनी है, हमें उसका गुणगान करना है, प्रेयर करनी है, विनती करनी है, तो हम बड़ी बड़ी परेशानी तकलीफों से निकल जाएंगे। क्योंकि अभी कि ये जो भूकंप टर्की में आया तो इसमें बारह दिन से एक दंपति बारह दिन से मलबे के नीचे दबा पड़ा दोस्तों, और बारह दिन से मलबे के नीचे दब करके यानी वो दोनों प्राणी जीवित निकले। जब रेस्क्यू टीम वहां पर पहुंची तो वो हाथ हिला रहा था, इशारा कर रहा था पानी के लिए कि मुझे बहुत ही प्यास लगी है, और उसने इशारा दिया, बताया कि मेरा परिवार भी है। तो दोस्तों, उसकी एक बेटी थी जो कि मासूम थी, वो पानी सहन ना कर सकी यानी, और वो मासूम थी, लेकिन वो बारह दिन तक हालातों से जूझते रहे। तो ईश्वर की ऐसी कृपा होती है, ऐसी दृष्टि होती है कि देखिए इतने उसके बावजूद भी अब आप लगा लीजिए कि बारह दिनों में, और हम मल्टीप्लाई यदि अड़तालीस घंटे से करें तो कितना अधिक समय तक जिंदा रहे।
तो दोस्तों, हमारे हर क्रियाकलाप पे ईश्वर की नज़र है। बस जो भी होता है वो अच्छे के लिए होता है और जो भी ईश्वर करता है वो अच्छा करता है। लेकिन हमारा जो दायित्व है, हमारा जो फ़र्ज है, वो उससे विनती करने का है, प्रार्थना करने का और उस पर विश्वास करने का है। तो दोस्तों, बस इतनी एक मोरल एजुकेशन है कि ईश्वर पे विश्वास बनाए रखिए। ईश्वर जो भी करता है वो अच्छा करता है और जो भी करेगा वो अच्छा करेगा। और इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी इस स्टोरी को ख़त्म करता हूँ और आपसे आशा करता हूँ कि कहानी यदि पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना, एक मीठा सा कमेंट्स करना। जय हिंद।